Hello everyone, welcome back in trading Chanakya YouTube channel. मैं अनमोल मित्तल करता हूं आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आज एक और नए ट्रेडिंग सेटअप के बारे में बात करने वाले हैं। आज हम bollinger band और रेनको दोनों को मिक्स करके एक ट्रेडिंग सेटअप बनाने वाले हैं जो बहुत सिंप्लिसिटी से काम करने वाला है। देखिए, जितने भी मैं सेटअप आपको दिखा रहा हूँ रेनको के साथ, पिछली बहुत सारी वीडियोस में कुछ ट्रेडिंग सेटअप आपको बताया है, वो इसलिए बताया ताकि आप हर एक indicator के साथ फैमिलियर हो जाए कि रेनको बेसिकली काम क्या करता है। रेनको को समझाने का मेन मोटिव यही है कि जो रेनको है बहुत बढ़िया टूल है टेक्निकल एनालिसिस में। बिगनर्स लोग जो मार्केट में नए नए आते हैं उनको बहुत कंफ्यूजन होता है, वो ये नहीं जज कर पाते चार्ट को देख करके कि बाजार ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। कई लोग मेरे पास ऐसे हैं जो मुझे मेल करते हैं, कमेंट करते हैं कि उन्होंने कई कई हज़ारों हज़ारों रुपए के उन्होंने कोर्सेज परचेज करे, लेकिन फिर भी उनको यह क्लैरिटी नहीं आई, वो यह नहीं बता पाते शेयर ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, टेक्निकल एनालिसिस क्या कह रही है उनको नहीं पता। और रेनको एक ऐसा टूल है जो आपको एक झटके में फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला टूल है, कोई पैसा तो लगता नहीं है, चार्ट के अंदर रेनको लगाना ही तो है। और रेनको लगा करके हमें सिंप्लिसिटी से यह पता लग जाता है कि कोई चीज़ ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, साइडवेज है, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए टेक्निकल एनालिसिस के अंदर। तो इसलिए हम अलग अलग आपको सेटअप बता रहे हैं indicator के साथ, ताकि आप फैमिलियर हो जाए, अच्छे से समझे और चीज़ें करना आसान हो जाए रेनको के साथ। तो जो bollinger band है, तीन लाइनों का दोस्तों ये एक indicator दिखता है, तीन लाइनें ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, तो इसको समझेंगे ये तीनों लाइनें हैं क्या। चलिए दोस्तों चार्ट पर हम आगे, अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं तो भारतीय एयरटेल का हमने चार्ट लिया हुआ है। टाइम फ्रेम लेंगे हम पाँच मिनट का। पाँच मिनट का टाइम फ्रेम इसलिए ले रहे हैं दोस्तों क्योंकि काफ़ी लोगों की शिकायत थी कि बड़े टाइम फ्रेम पे तो ज़्यादा एक्यूरेसी दिखी जाती है, रेनको के अंदर इतना ज़्यादा फ्लक्चुएशन होता नहीं है, लेकिन जो लोग छोटे टाइम फ्रेम पे काम कर रहे हैं वो क्या करें, उनको तो कहीं ना कहीं जजमेंट लेनी है। तो आज हम फाइव मिनट पे ही भारतीय एयरटेल को कंसिडर करने वाले हैं और जो कैंडल है हम यहाँ पर चेंज करेंगे। तो सबसे पहले हम ये कैंडल स्टिक को हटा करके हम यहाँ पर लगा लेते हैं रेनको। रेनको लगाना बहुत आसान है। ये जो सिंबल आपको कैंडल्स का दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे और नीचे आपको रेनको दिखाई दे रहा है, आप इसको क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ये रेनको पे लग जाता है चार्ट। तो अब ये जो चार्ट लगा हुआ है इसके अंदर जो खास बात ये है कि इस चार्ट के अंदर जो एटीआर बेस लगा हुआ है, ये पाँच मिनट के अंदर अगर हम इसका एटीआर देखें तो यानी भारतीय एयरटेल पाँच मिनट के चार्ट पे 3.32 का इसका एटीआर है, यानी एवरेज ट्रू रेंज है। अब ये जो एवरेज ट्रू रेंज है इसका मतलब ये है कि एक पाँच मिनट के अंदर स्टॉक या तो 3.32 रुपीस जो है ऊपर भागता है या नीचे जाता है, इसका मतलब ये है। उसी के साथ इसने ब्रिक ले ली है। अभी जितनी भी ब्रिक है ये 3.32 पैसे के हिसाब से काम कर रही है, यानी तीन रुपये बत्तीस पैसे के हिसाब से काम कर रही है। जैसे जैसे तीन रुपये बत्तीस पैसे ऊपर जाता जाएगा वैसे ये ऊपर जाता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। जैसे ये नीचे आएगा 3.32 पैसा, वैसे ये नीचे आता हुआ renko chart आपको दिखाई देगा इसके अंदर। बस आपका टाइम फ्रेम कंप्लीट होना चाहिए भाई, पाँच मिनट कंप्लीट हुए उसके पीछे जितनी भी कैंडल्स बनी वो कंफर्म होती हुई आपको दिखाई देती है। तो सीधा सा फंडा दोस्तों इसका ये है। इसके बाद हमें लगा लेना है एक indicator. indicator बहुत लोग पहले से जानते हैं इसको, बहुत कमाल का indicator है। indicator है दोस्तों bollinger band. तो ये देखिए दोस्तों bollinger band हमें दिखाई दे रहा है, जैसे हमने बीओ लिखा है तो हम इसको यहाँ सिंपली क्लिक कर लेते हैं और पीछे आप देखिए bollinger band बैंड आपको लगता हुआ यहाँ दिखाई दे रहा है। वॉल्यूम का हटा देते हैं, वॉल्यूम का कोई काम है नहीं हमारे पास, और इसको हम कंसीडर करेंगे। तो सबसे पहले जो bollinger band है इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं ये है क्या। अब bollinger band के अंदर दोस्तों सिंपली तीन लाइनें आपको दिखाई देती है। अब जो बीच वाली लाइन है ये क्या है, ये एक मूविंग एवरेज है। अगर आप देखें यहाँ bollinger band जो है वो ट्वेंटी का लगा हुआ है, तो यानी जो बीस की मूविंग एवरेज है वो बिल्कुल बीच में लग जाती है, बिल्कुल मूविंग एवरेज की तरह ही काम करेगी ये। तो ये है एक मूविंग एवरेज की लाइन। लेकिन यहाँ पर जो आपको एक अपर वाली लाइन दिख रही है, ये अपर वाली लाइन क्या काम कर रही है जरा इसको समझिए। तो ये जो अपर वाली लाइन है दोस्तों ये स्टैंडर्ड डेविएशन है, दो स्टैंडर्ड डेविएशन इसके अंदर लगाए जाते हैं। तो ये एक ऊपर लग जाता है, एक दोस्तों आपको नीचे लगता हुआ आपको दिखाई देता है यहाँ पर। तो दो स्टैंडर्ड डेविएशन की लाइनें साथ में लग जाती है, ये अपर वाली है और नीचे वाली जो है वो लोअर लोअर वाली है। इसको हम अपर बैंड और लोअर बैंड भी कहते हैं। तो इस तरीके से bollinger band काम करता है। तो जैसे जैसे market का रुझान ऊपर जाता है तो ये आपको खुलता हुआ दिखाई देता है bollinger band, और रेनको जो है इसके साथ चिपकती हुई, अपर बैंड के साथ चिपकती हुई ऊपर जाती हुई दिखाई देती है, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं। ठीक इसके अपोजिट बात करें कि जब market नीचे गिरता है तेजी से, तो यहाँ पर जो bollinger band के साथ renko chart है वो चिपकता हुआ नीचे वाले बैंड के साथ नीचे गिरता है, और जब वो नीचे गिरता है चिपकता हुआ तो आप समझ जाइए कि बाजार के अंदर एक बेरिश सिनेरियो बना हुआ है। और जब बाजार चौपी होता है, कोई market के अंदर अच्छा खासा रुझान नहीं होता, तो ये कुछ इस तरीके का फ्लैट आपको दिखाई देता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, यानी किसी भी बैंड के साथ चिपकता हुआ ऊपर जाता हुआ नीचे जाता हुआ दिखाई आपको नहीं देता है। तो इस तरीके से जब हम रेनको को यूज करते हैं bollinger band के साथ, तो काफी चीजें जो है हमें क्लियर दिखाई देती है। ठीक अगर इसके अपोजिट बात करें, अगर हम कैंडल स्टिक को लेते हैं यहाँ पर, चलिए एक बार कैंडल स्टिक को लेते हैं, एक एग्जांपल दिखाता हूं मैं आपको, बहुत मजा आएगा आपको देखने में कि रेन को तो चलिए चिपकता हुआ ऊपर बढ़ रहा है, चिपकता हुआ नीचे गिर रहा है, लेकिन ठीक अगर हम यहाँ पर कैंडल स्टिक को ले लेते हैं तो कैंडल स्टिक में कुछ ऐसा नहीं होता। जब ये गिरता है तो कुछ इस तरीके से नहीं गिरता। देखिए यहाँ पर एक गिरा जरूर है, लेकिन यहाँ दो तीन कैंडल ने लो को छुआ, लेकिन फिर ऊपर, फिर दो तीन कैंडल ने ऊपर का छुआ, फिर नीचे, मतलब जितना क्लियर हमें रेनको में दिख रहा था उतना क्लियर यहाँ नहीं दिख रहा है। तो इसलिए हम रेनको को ज़्यादा कंसीडर करवा रहे हैं जो बिगनर्स लोग हैं जिनको नहीं समझ है बाजार की technical analysis की ज़्यादा और टाइम लगेगा उनको, तो वो किसी चीज़ से तो स्टार्ट करेंगे ही। तो ये जो है बेहतरीन टूल है जिससे वो अपनी स्टार्ट कर सकते हैं अपनी ट्रेडिंग को, और बहुत सिंपल सा टूल है, बहुत सिंपल वे में काम करता है। तो यहाँ पर आपको क्या समझना चाहिए, किस तरीके से ट्रेडिंग करें। तो यहाँ पर दोस्तों बड़ी सिंपल सी चीज़ है, जैसे कि हमने अभी चिपकने वाली बात करी कि जब भी इसको बढ़ना है तो वो चिपकता हुआ ऊपर जाएगा। तो यहाँ पर आपको वेट करना है किसी बैंड को ब्रेक करने का। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर एक जो बैंड है वो यहाँ पर एक ब्रेक हुआ, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं यहाँ पर ये हाई ब्रेक हुआ। तो जैसे ये पिछले स्विंग का हाई ब्रेक कर रहा है, अपर बैंड के पास भी है, तो यहाँ पर आप एक ट्रेड की एंट्री ले सकते हैं। ये एक अच्छा एंट्री पॉइंट बनता है। सेकेंडली बात करें स्टॉप लॉस की, तो स्टॉप लॉस आप देख ही रहे हैं कि जब इसने हाई ब्रेक करा तो उसका जो पीछे वाला जो स्विंग था उसका लो ये था। तो ये दोस्तों आपका बेहतरीन जो है स्टॉप लॉस का काम करेगा। तो यहाँ पर आप अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। और अगर हम बात करें टारगेट की, तो टारगेट लगाने के दोस्तों बहुत सारे तरीके हैं। पहला दोस्तों तरीका ये है कि आप दो रेड कैंडल का वेट करिए। तो अगर हम देखें यहाँ पर दो रेड कैंडल मिल गई, आप यहाँ पर अपना टारगेट ले लीजिए, आप यहाँ पर एग्जिट कर जाइए, ये आपका बेहतरीन टारगेट का काम करेगा। दूसरा यहाँ पर जो हमने पहले भी बात करी है कई बार कि टारगेट रखने के और कौन-कौन से तरीके हैं, तो यहाँ पर आप एक दूसरा तरीका अपना सकते हैं कि पिछले स्विंग को कंसीडर करें। तो अगर आप देखें तो पिछले स्विंग में मुश्किल से तीन ही कैंडल्स थी, तो आप तीन कैंडल्स ऊपर अपना टारगेट रख लीजिए, जो कि छोटा टारगेट है, रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो के हिसाब से फेवरेबल नहीं है, तो आप चाहे तो उसको छोड़ भी सकते हैं। आप चाहे तो परसेंटेज के हिसाब से रख सकते हैं, जैसे कि आप कहते हैं भैया मुझे तो टेन परसेंट का आपको एक टारगेट चाहिए और ये मेरा छोटा सा स्टॉप लॉस है, तो आप टेन परसेंट का टारगेट रखिए। तो जो आपको कंफर्ट लगता है आप उस हिसाब से टारगेट रख सकते हैं। एक दोस्तों तरीका और है टारगेट रखने का, वो तरीका ये है कि आप पीछे वाला जो हाई है उसके पास टारगेट रख लीजिए। जैसे ये जो हाई है पीछे का, आप इसके पास अपना एक टारगेट रख लीजिए, आप यहाँ पर भी एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि आपको लगता है कि शायद यहाँ पर एक रेजिस्टेंस हो सकता है। तो इस तरीके से आप एक एंट्री एग्जिट पॉइंट यहाँ पर बना सकते हैं bollinger band के साथ। सेकंड, अगर हम बात करें कि जब जब हमें नीचे का कोई ब्रेक डाउन होता हुआ दिखाई दे तब क्या करना चाहिए, तो यहाँ पर काफ़ी सारे सिनेरियो मिल जाएंगे आपको ब्रेक डाउन वाले भी, उसको कंसीडर कर लेते हैं, एक अच्छा सा सिनेरियो पकड़ते हैं। जैसे कि दोस्तों ये वाला एग्जांपल देखिए, यहाँ एक बेहतरीन एग्जांपल मिला हुआ है। दो एग्जांपल है बेसिकली, अगर आप यहाँ देखेंगे तो पहला दोस्तों जो एग्जांपल यहाँ दिया हुआ है आप इसको कंसिडर करिए कि यहाँ पर जो पिछला स्विंग था उसका लो ये था, उसके बाद ये नीचे आया renko chart और जो इसका लोअर बैंड था उसके पास टच कर गया या उसके पास पहुंच गया, यहाँ पर कहीं पहुंच गया, तो यहाँ पर तो आप दोस्तों एंट्री लेंगे।
यहाँ पर आप शॉर्ट करेंगे, यानी शॉर्ट सेलिंग की एक एंट्री लेंगे और उसके बाद एग्जिट करने का जो तरीका है, पहला तरीका आप सभी जानते हैं, दो ग्रीन कैंडल मिलते ही आप एग्जिट हो जाइए, यानी यहाँ पर आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अगर आप इसको नहीं करना चाहते तो आप अपनी परसेंटेज भी रख सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर एक परसेंटेज रख लेते हैं, मान लेते हैं यहाँ पर आपने लिया और यहाँ पर आपने एक टेन परसेंट की, पाँच परसेंट की, बीस परसेंट की आपने रख ली परसेंटेज, आप उसके हिसाब से रखिए। और तीसरा तरीका मैं फिर आपको रिमाइंड करा रहा हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। तीसरा तरीका यहाँ पर आप कर सकते हैं कि पिछले कैंडल्स को काउंट करिए, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः, पिछले स्विंग के अंदर एक दो तीन चार पाँच छः कैंडल्स थी, तो जैसे ही ये ब्रेक करा था यहाँ पर इसके छह कैंडल नीचे एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पर दोस्तों आप एग्जिट कर सकते हैं। तो आप पिछले स्विंग का इस्तेमाल करके भी अपना टारगेट और स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। स्टॉप लॉस आपका बनेगा ये वाला, जो पिछले स्विंग का ये आप देख रहे हैं लेवल, ये आपका है स्टॉप लॉस, बेहतरीन स्टॉप लॉस है। इसको बाजार को तोड़ने में काफी तकलीफ होने वाली है क्योंकि ऑलरेडी वो लोअर बैंड के पास पहुंच गया था। तो ये दोस्तों आप ट्रेडिंग सेटअप का इस्तेमाल कर सकते हैं रेनको के साथ, जो बहुत ईजी है, हर कोई कर सकता है। ठीक है, अगर आप यहाँ पे देखें, यहाँ भी कुछ ऐसा ही है, लोअर बैंड के पास पहुंचा, पीछा जो पिछला जो दोस्तों स्विंग था वो ये था जिसको तोड़ के ये नीचे आया, यानी यहाँ पर आपकी एक बेहतरीन एंट्री है और बेहतरीन कंफर्मेशन है क्योंकि पिछले स्विंग को भी ब्रेक कर दिया था यहाँ पर, और यहाँ पर ये लोअर जो बैंड है इसके पास पहुंच गया बोलिंजर के। इसके बाद आप एग्जिट कर सकते हैं दो ग्रीन कैंडल मिलने के बाद, यहाँ आप अपना टारगेट बुक कर लीजिए, या बाकी जो आपने हमने जो पीछे बात करी है जितने भी तरीकों की कि टेन परसेंट रखना है, पाँच परसेंट, बीस परसेंट उतना रखिए, और पिछले स्विंग का आप कैप्चर करिए कि पिछले स्विंग का कितना एक्सटेंड था उतना ही नीचे एक्सटेंड कर कर लीजिए। जैसे कि पिछले स्विंग का अगर हम देखें तो कुछ खासा नहीं था, तो यहाँ पर रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो बेहतरीन नहीं बनता उस तरीके से, तो आप उसको नहीं इस्तेमाल करिए क्योंकि रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो हमेशा आपका अच्छा होना चाहिए, स्टॉप लॉस छोटा और टारगेट उसके मुकाबले बड़ा होना चाहिए, तभी आप ट्रेडिंग में सक्सेसफुली आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो ये दोस्तों सिंपल सा एक वे था जिसके थ्रू आप काम कर सकते हैं। अब हमने वीडियो में आपको कहा था कि हम आपको एक ऐसा तरीका भी बताने वाले हैं जिससे आप ये भी पहचान सकते हैं कि जो bollinger band है वो ट्रेंड में आ सकता है नहीं आ सकता, क्योंकि अगर हम bollinger band को छोटा करें तो कई बार ये आपको सिकुड़ता हुआ दिखाई देता है जिसके अंदर ये काम नहीं करता। और बहुत सारे एग्जाम्पल है हमारे साथ हमारे पास, जैसे कि आप यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर ये सिकुड़ गया था, यहाँ पर बिल्कुल फ्लैट हो गया था, ट्रेंड तो बाद में बना है, लेकिन इस ट्रेंड को पहले से कैसे पहचाने, पहले से कैसे पता लग सकता है कि ट्रेंड आने वाला है। ठीक, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी ये हल्का सा सिकुड़ गया था, उसके बाद ट्रेंड आया। यहाँ देखिए बीच बीच में आपको bollinger band सिकुड़ता हुआ आपको दिखाई देता है, उसके बाद ट्रेंड आता है ऊपर का या नीचे का जो भी रुझान आता है, तो उसको कैसे कैप्चर किया जा सकता है इसको समझ लेते हैं। तो इसको समझने के लिए दोस्तों हमें एक indicator की जरूरत है जिसका नाम है बॉलिंजर बैंडविड्थ।
ये आपकी मदद करेगा ये पहचानने में कि कब जाकर के ये सिकुड़ता है और कब जाकर के इसकी जो बैंड है वो एक्सपेंड होती है। तो Bollinger Band हमने लगा लिया है, तीसरा indicator जो आपको दिख रहा है यहाँ पर, हम इसको क्लिक कर लेते हैं। जैसे क्लिक करेंगे आपको नीचे indicator लगता हुआ दिखाई दे रहा है। अब इस indicator की खास बात क्या है जरा आप समझिए। ये दोनों का गैप बता रहा है indicator. अगर आप देखें Bollinger Band को, तो जब ये बढ़ता है, जब ट्रेंडिंग में होता है तो ये मोटा होता हुआ दिखाई देता है आपको। देखिए जब भी ट्रेंडिंग में जाएगा ये आपको मोटा होता हुआ दिखाई देगा। जैसे कि आपको यहाँ पता लग रहा होगा कि यहाँ पर देखिए ये सिर्फ इतना ही गैप है, इतना ही गैप है, लेकिन जब ये ट्रेंडिंग में आया तो यहाँ पर देखिए जो गैप है वो धीरे धीरे आपको बड़े होते हुए दिखाई दिए, राइट। तो जैसे ही जितना ये एक्सपेंड होता जाएगा उतना ही market ट्रेंड में होगा, जितना ये एक्सपेंड होता जाएगा उतना market ट्रेंड में होगा। और जितना ये दोस्तों नैरो होता जाएगा, देखिए ये नैरो हो गया, ये यहाँ पर और नैरो हो गया, ये यहाँ पर और नैरो हो गया, उतना ये साइडवेज हो जाता है, साइडवेज। तो यहाँ पर कभी भी पैसा नहीं बनता, यहाँ कभी भी आपको काम नहीं करना चाहिए, एक ये साइडवेज कंडीशन है, राइट। तो ये बैंडविड्थ आपकी किस तरीके से मदद कर सकता है, तो बैंडविड्थ इन दोनों के बीच का गैप बताता है कि ये जो अपर बैंड और लोअर बैंड है उसके बीच में गैप कितना है। तो बैंडविड्थ अगर आपको नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक ये नीचे आ रहा था, तो आप समझ जाइए कि यहाँ से लेकर यहाँ तक market जो है अब जो है market ट्रेंड में नहीं रहेगी। देखिए ये जो एरिया है ये ट्रेंड में नहीं है, अगर आप यहाँ देख रहे हैं, ठीक। अगर हम बात करें इसके बाद ये ऊपर बढ़ना स्टार्ट हुआ तो यहाँ से market का ट्रेंड आना स्टार्ट हुआ, जैसे कि आप यहाँ चार्ट पे देख रहे हैं। तो हम बाकी ड्राइंग हटा देते हैं, इसी को कंसिडर करते हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ये ट्रेंड में था, और ठीक अगर आप यहाँ से लेकर यहाँ तक देखेंगे तो यहीं से लेकर यहीं तक बाजार ट्रेंड में था, और यहीं से जो बाजार के अंदर है बढ़िया रुझान आया था। तो अगर आपको जो बैंडविड्थ है, ये indicator आपको दिख रहा है जो Bollinger Band का, ये आपको ऊपर जाता हुआ दिखाई दे, उसके बाद आपको वेट करना है रेनको का किसी एक रुझान को पिक करना है। तो अगर आप देख रहे हैं कि रेनको ऊपर जा रहा है, उसके बाद ये अपर बैंड के पास पहुंच गया है, तो क्यों ना यहाँ पर एंट्री ली जाए। यहाँ पर एक बेहतरीन एंट्री का मौका मिलता है, क्योंकि हमें पता है कि market ट्रेंड में है, और ट्रेंड में होने के बाद हमें यह भी पता है कि रेनको ऊपर जा रहा है, और हमें यह भी पता है कि हमारा स्टॉप लॉस भी बहुत छोटा सा है। अगर आप देखें छोटा सा स्टॉप लॉस है, तो यहाँ पर क्यों नहीं हम ट्रेड ले सकते। और अपना जो भी अपना अपना टारगेट रखना आप रखिए, आप दो रेड कैंडल होने के बाद एग्जिट कर जाइए, परसेंटेज रख लीजिए या पिछले स्विंग को एक्सपेंड कर दीजिए। तो ये तीन चार तरीके जिससे आप अपना टारगेट बुक कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप पहचान सकते हो पहले ही कि ये कब ट्रेंड में होने वाला है। आप अब ये कहोगे कि ये तो आपको क्लियरली दिख रहा है कि ये ट्रेंड में था, लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये पहले से ही आप बता पता कर सकते हो कि ये ट्रेंड में होने वाला है। ये कैसे, ये हम आपको अभी बताते हैं कि जब Bollinger बैंडविड्थ स्विंग ब्रेक करता हुआ दिखाई दे तो समझ जाइए कि ऊपर जाने वाला है, और जब ये स्विंग जो है ब्रेक डाउन करता हुआ दिखाई दे तब आप समझ जाइए कि मार्केट जो है नीचे गिरने वाला है। देखिए यहाँ पर स्विंग्स दिखेंगे आपको, पहला स्विंग का हाई, फिर स्विंग का हाई, फिर यहाँ से टूटता हुआ नजर आया। देखिए स्विंग टूटते हुए नजर आया, यानी आपको यही कंफर्म हो गया था कि मार्केट यहाँ से आप ट्रेंड में जा सकता है। ठीक, अगर हम बात करें जो स्विंग बने हुए हैं यहाँ पर, ये यहाँ पर अब टूटता हुआ नजर आया नीचे की तरफ, तो आप समझ जाइए कि अब यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो बाजार है अब साइडवेज हो गया है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि ऊपर की तरफ आप देखिए कि बाजार साइडवेज हो गया था, राइट। तो ये दोस्तों ये तरीके हैं जिससे आप बढ़िया तरीके से ट्रेडिंग कर सकते हैं। आपको पता लगता है कि बाजार के अंदर कब मार्केट साइडवेज हो रहा है, कब मार्केट ट्रेंड में आ रहा है। थोड़ा सा हम नीचे का भी रुझान देख लेते हैं कि जब बाजार नीचे गिरा हो, बैंडविड्थ का मतलब ये नहीं है ऊपर जाना कि बाजार ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, इसका सिर्फ मतलब ये है कि bollinger band का जो, आ, जो गैप है वो बड़ा हो रहा है छोटा हो रहा है, ये आपको ट्रेंड बताने की कोशिश कर रहा है। ठीक, अगर हम देखें बाजार यहाँ से लेकर यहाँ तक गिरा तेजी से, और यहाँ से लेकर जब यहाँ तक बाजार गिरा तो इतना जो रुझान था वो चौपी था, और यहाँ पर अगर आप देखें यही रुझान यहाँ पर चौपी था। यहाँ से लेकर यहाँ तक ये बहुत तेजी से जो है बैंडविड्थ ऊपर आना स्टार्ट हुआ, और अगर आप रेनको को देखेंगे तो रेनको भी यहीं से लेकर यहीं तक तेजी से गिरना स्टार्ट हुआ, इससे पहले तेजी से नहीं गिर रहा था। तो बाजार चाहे ऊपर जा रहा हो चाहे नीचे जा रहा हो, बैंडविड्थ आपका काम करता है ट्रेंड बताने का। तो ये ट्रेंड के लिए आप इस्तेमाल करिए टूल को, आप पहले ही कंफर्म कर सकते हैं कि बाजार क्या कर रहे हैं। तो ये था दोस्तों सिंपल सा ट्रेडिंग सेटअप जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको काफी हद तक क्लियर हो गया होगा और ये बहुत बढ़िया तरीके से काम करने वाली चीज़ है, इसकी प्रैक्टिस करिए, मुझे बताएं कि आपका क्या एक्सपीरियंस है इसके लिए। मैं जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कमाल के कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।